दर्शक्रिन अहीले सम्मा आम प्रियोक का लागी कुरोना भाईरस विरुद्ध को कुनेपने खोपले अनुमती पाईसकी को अवस्थाथ शाइना यद्यपी डुक ग्लोबल हेल्थ इनोवेशन सेंटर को अनुसार भारत यूरोपेन यूनियन अमेरिका को व्याक्स बिलायत रजपान ले गरी खोप विकासमा लागे का कमपनी हरू एस्ट्राजेनेका अक्सपोर्ड युनिवर्शेटी संगा 2.4 बिलियन डोच, नोवा व्याक्स संगा 1.3 बिलियन डोच, सनोफी जी एसके संगा 732 मिलियन डोच, और फाइवर बायोन टेक संगा 526 डोच को माग गरे कासन। आखिर व्याक्सिन ले काम कसरी गर्शा यु रिपोर्ट ठेरों। अस्तई भाईरस पची सरीर मा प्रवेश गर्यो भने, पहिले नई विकसित एंटी बडिले सजेलाई भाईरस लाई पराजित गर्शा रहामिलाई पिरामी उनवाट बचाउंछा। उनत अहिले अनुशंधान सस्ता आफनो तरिकाली संभावित खोब विकास मा प्रियासरत छन। यति अपी खोब को विकास को लागी आफने प्रक्रिया हुन्छा। पहिलो कुरा ता परिक्षण पची खोब सुरक्षित द्रय को पुष्टी हुनु आवस्तेक छा। जसले भाईरस को भृद्ध मा एन्टी पड़ी को विकास का लागी बाध्या पारे संगई शरीर मा नकरात्मक असर न गर्नी पनी सुनिश्ची तुन पर्षा। तेसको साथ मा नियमन कारी निकायको अनुमती पनी आवस्तेक उन्छा। पने विश्चो को ठूलो जनसंख्या सम्मा खोब पुर्यावनु पनी उत्तीकै चुनवती पूणा कारिया हो। खोब को प्रभाब कारी ताली नई जम्मा जनसंख्या को कतीले खोब लिये पची संक्रमण फैलाबट रोक्छा बड़ने निर्धारण गर्ने छा। अहिले सम्मा साथी देखी सत्तरी प्रतिसत मानिसले खोब लिये पची संक्रमण रोकी ने बताईये कुछा। COVID-19 को खोब निर्माड जुन रप्तारमा अगी बड़ी रोयकुछा। त्यो भंदा निक्कई बड़ी गतिमा अहिले पने कोरोना भाईरस फैली रहेकुछा। अहिले पने ठूलो जनसंक्या कोरोना भाईरस को संक्रमण को उच्छ जोखीमा छा। खोबली मानिसको रोग प्रतिरोधात्मक प्रणाली लाई कोरोना भाईरस संगा लण्नको लागी एंटी बड़ी विकास गर्न बाध्य पारने छा। अब यो शरीर को रोग पतिरोधी छेमातालाई एक्टिवेट गर्ना भ़ लागी एक्सिंद आरो गिधन प्रकार का हुंचन। तेसकान त्याक्षिन पनी शरीर्मा तो चाथोजन को दिरुदमा तो कितानों दिशानों को जिरुदमा लाक्षिन को रुपमा प्रयोगवर्ना को लागे त्यासाई को ते कितानों दिशानों को अम्सचाइन जा त्यासिन को रुपमा प्रयोगवर्ना को लागे तेसकान कुने-कुने कंपणी ले जाई, तेई वाइरस को, वाइरस को इस्पाइक प्रोटीन, अथबर तेई वाइरस लाई, इनेक्टिवेट गरेदा, मारेदा, तेशको प्रोटीन लाई, तेशको अमसा लाई प्रयक गरेगा छन, भने कुने-कुने कंपणी ले जाई, तो आम्रोश शरीर को रोग प्रतिरोदी छेमता लाई पुने पनी बाइरस औरको भाइरस लेशंकमर गरना साथ चोशंगा लोणना को लाई त्रायर पारे राखचा। तिसुत खोपको विकासले मात्रा पूड रूप मां कोरोना भाइरस लाई पराजित गरना भने संबब शाईना। तिसको लागी सबैले खोप लेन सकने बाताब्रण को सुनिश्चित गरनु पनी उत्तिकई आवस्चेक छा। पने औरको तिर जसरी कुरोना भाइरस ले आफ़नु सोरुप पारम बार परिमार्जन गरी राखेगो छा। तिस अनुरूप खोप ले पनी काम गरन सकने बनावनु आवस्चेक छा। यद्यपी विश्वबने खोप को प्रतिक्ष्यामा नेकाई बेग्र देखिन छा। एकोनोमिक फोरम ले सन 2020 अगस्ट मा घरेको एक अध्यन मा चवत्तर प्रतिक्षत ले खोप उपलब्द भाइको अबस्तामा तेसको प्रियोग गरनी बताएकाच्छन। चीन मा 97 प्रतिषत भारत मा 87 प्रतिषत अमेरिका मा 70 प्रतिषत रूस मा 54 प्रतिषत पोल्यांट न हंगेरी मा 56 प्रतिषत अनि फ्रांस मा 99 प्रतिषत जनसंख्याले खोप को प्रियोगरनी बताएकाच्छन।